IPL 10 में बेंगलुरु की टीम का सफर खत्म हो चुका है और चैंपियंस ट्रॉफी के लिए टीम इंडिया का सफर अभी शुरू होना है। गौर हो कि जून से भारत को चैंपियंस ट्रॉफी में हिस्सा लेना है। बीच के इस फ्री टाइम में टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली अपने शौक पूरे कर रहे हैं। आपको बता दें कि CRICKET के अलावा विराट को कार रेसिंग का भी शौक है। विराट ने हाल ही में अपनी नई आर एट को 280 किलोमीटर पर आवर की तूफानी रफ्तार से दौड़ाया। आप चौंक गए होंगे कि DELHI की सड़कों पर भला कोई इतनी स्पीड से कार कैसे चला सकता है। जी हाँ, आपका सोचना सही है। विराट ने अपनी ये रफ्तार DELHI की सड़कों पर नहीं बल्कि DELHI से सटे GREATER नोएडा में बने formula one track Buddha international circuit पर दिखाई है। लेकिन विराट इतनी रफ्तार से गाड़ी चलाने पर भी खुश नहीं दिखे, क्योंकि वो अपना पिछला रिकॉर्ड नहीं तोड़ सके। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कोहली इससे पहले 290 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से Audi चला चुके हैं। उन्होंने 280 किलोमीटर पर आवर की स्पीड छूने के बाद बताया कि वो थोड़ा सा डर गए थे, जिससे पिछली स्पीड का रिकॉर्ड नहीं तोड़ पाए। कोहली ने रिपोर्टर को बताया कि मैं आखिरी समय पर गाड़ी को उस तरीके से कंट्रोल नहीं कर सकता जैसे प्रोफेशनल ड्राइवर्स करते हैं। इस दौरान उन्होंने CRICKET से जुड़े सवालों पर जवाब नहीं दिया। वो IPL में अपनी टीम के खराब प्रदर्शन को भूलना चाहते थे, इसलिए उन्होंने CRICKET से जुड़े सवालों को तरजीह नहीं दी। गौरतलब है कि पिछले साल की उपविजेता टीम RCB इस बार अंक तालिका में सबसे निचले पायदान पर रही है। विराट कोहली को पिछले ही हफ्ते Audi ने अपनी नई लग्जरी कार Q7 Quattro भी गिफ्ट की है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर फोटो शेयर करते हुए लिखा था, थैंक्स Audi, मेरी राइड अपग्रेड कर मुझे ये स्टाइलिश बीस्ट देने के लिए। इस कार के अलग-अलग वेरिएंट की कीमत बहत्तर लाख रुपए से लेकर एक करोड़ के आसपास है।